हाय हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ कि बिल्कुल ठीक होंगे। आज के ब्लॉग में मैं आपको दिखाने वाली हूँ जहाँ मेरा ससुराल है, वहाँ का घर। तो देखते हैं कि गांव में हमारा घर कैसा है और रहन सहन कैसा है वहाँ का। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, देर किस बात की। <laughs> कुछ ऐसा है हमारा घर। यह हमारे पीछे साइड का नज़ारा है। सामने से मम्मी ने थोड़ा सा हल्दी सुखा रखी है और ये रखी है गेहूं पीसने वाली मशीन। ये मम्मी का कमरा है, बगल में मेरे ब्रदर इन लॉ का कमरा। इधर से फिर कुछ ऐसा है, ये यहाँ हमारा आंगन है। यहाँ पर रेता रखा हुआ है सीमेंट करने के लिए, जो अभी तक किया नहीं है। सामने से छत में जाने के लिए है सीढ़ियाँ। ये सामने फ्रंट वाला हमारा कमरा। <laughs> यहाँ देख सकते हो आप रैक रखने के लिए हेलमेट वगैरह। ये कमरा बस ऐसे ही खाली है। यहाँ है हमारा ओखलहार, मतलब जैसे गांव में धान वगैरह कूटे जाते हैं तो उसके लिए ये बना रखा है। और बारिश के सीजन में भी यहाँ काम किया जा सकता है क्योंकि पानी नहीं घुसता है। साथ ही में इधर पर हम कपड़े भी धो लेते हैं। इधर वॉश बेसिन है खाली हाथ धोने का। <laughs> बहुत अच्छा तो है नहीं। ये तो आपको बता दिया छत में जाने के लिए सीढ़ियाँ है हमारी। और ये सामने से जो है वहाँ किचन है, इधर वाले पे किचन है हमारा। और इधर साइड से हमारा मंदिर का कमरा। तो अभी जाते हैं और आपको वहाँ पर अपने फ्लावर्स भी दिखाती हूँ कि मैंने ये फ्लावर्स मैंने प्लांट किए थे इसी साल एक जनवरी को, तो बहुत अच्छे खिले हुए हैं। ये सुंदर से खिले हुए हैं, पूरा गार्डन बना हुआ है। खिले हैं मेरे यहाँ पर फ्लावर्स। वैसे इन फूलों के जो बीज थे और जो पेड़ थे वो सब मेरे देवर लेके आए थे <laughs> और मैंने बस लगाने का काम किया है। ये तुलसी माता। इसी के नीचे हमारे यहाँ पर एक रूम है। वैसे ये रूम मतलब ऐसे स्टोर रूम टाइप का बना रखा था हमने, कूड़ा का बाहर रखने वाला, लेकिन जाड़ों में हमने यहाँ पर चूल्हा लगा दिया ताकि आग वाग सेक सके। इसी सब लकड़ियाँ रखी हुई है। यहाँ पर भी हमने थोड़ा लकड़ी सुखा के रखी है। इसके नीचे है हमारा ये कमरा जो कभी नहीं खुलता है, कभी-कभी खुलता है ये, जब कुछ जेंट्स लोगों की पार्टी शार्टी होती है तभी खुलता है ये कमरा। ऐसा है हमारा कुछ घर इस टाइप का, तो अलग-अलग है, थोड़ा वहाँ है थोड़ा यहाँ है, अलग-अलग करके बसा रखे हैं। सामने से वॉशरूम और बाथरूम है।
ये तो है घर। अब चलो मैं आपको दिखाती हूँ अपना पुराना वाला घर, जहाँ मतलब बाखिली टाइप की है तो वहाँ पहले वहीं पर रहते थे आ, पूरी फैमिली, लेकिन अब कोई इधर उधर जा चुके हैं और किसी ने घर दूसरा बना लिया है तो अब इधर उधर रहते हैं। ये जो पूरी बखली आपको दिख रही है ना, तीन लोगों की बखली है, आ, पुरानी है, मतलब अब इसमें कोई रहता नहीं है, तो इसका अब इन घरों का जो यूज होता है वो सामान वामान रखने के लिए होता है, कुछ जैसे घास या कुछ पुरानी चीज़ें फेंक दी यहाँ। घर है ये हमारे चाचा लोगों का है, अब वो यहाँ रहते नहीं हैं, जो ये पत्थर वाला है, अब वो बाहर ही रहते हैं, तो उन्होंने वहीं बना लिया है। और यहाँ से जहाँ तक रेलिंग नहीं है ना, वो वाला जो है वो हमारा है, तो अब हम भी इसमें रहते नहीं हैं। और उधर हमारे एक ताऊ जी लोगों का है, वो भी बाहर ही रहते हैं। वैसे मम्मी लोग बताते हैं कि पहले से सब लोग एक साथ रहते थे बखेली में, तो मिलना जुलना बहुत ज़्यादा हुआ रहता तो हर चीज़ अच्छे से सेलिब्रेट होती थी और प्यार बहुत ज़्यादा हुआ करता था। प्यार तो हालांकि आजकल भी होता है, लेकिन अब घर दूर दूर हो चुके हैं तो उतनी मुलाकातें नहीं होती है, और अब इन घरों को देख के वीरान सा लगता है। ये वाला पोर्शन जो है वो हमारा है। आजकल गाय भैंस तो कुछ है नहीं, तो <laughs> दो बकरियां हैं हमारे पास। ये इनका नाम तो मुझे नहीं पता, वैसे एक का नाम कालू है जो काला है, और ब्राउन वाले का नाम पता नहीं क्या है, कुछ होगा, मतलब भंगरी है शायद इसका नाम, पता नहीं क्या है। ये बहुत अच्छा है, इसके ऊपर भी एक घर है, इसी के इसी के ऊपर से तिमंजिला है ये। तो पहले से जो घर होते थे ना वो बहुत छोटे होते थे, मतलब जो उनकी देहली होती थी वो बहुत ज़्यादा छोटी होती थी। रीज़न ये रहता था कि हमारे पूर्वज कहते थे कि जितने बार भी घर के अंदर हम प्रवेश करते हैं, हमें जो दरवाज़ा होता है, द्वार होता है, उसको सलाम करना चाहिए था। और यही रीज़न रहता था कि दरवाज़े छोटे रखते थे, लेकिन आज के तो दरवाज़े इतने बड़े होते हैं कि ऐसे ही पहुँच जाते हैं सीधे। के सामने से हमारे बहुत सारे केले के पेड़ हैं, वहाँ रहा हमारा घर। तो लोकेशन बहुत अच्छी है वैसे यहाँ पर, लेकिन अब सब लोग बहुत दूर दूर रहते हैं, तो गांव में आकर बड़ा, वैसे तो बहुत अच्छा लगता है, पर कोई होता नहीं है, सब दूर दूर होते हैं तो बड़ा अजीब सा लगता है, वीरान सा। पर सबसे अच्छी जगह तो मुझे यही लगती है। तो ये तो था मेरा आज का ब्लॉग, और आज के ब्लॉग में मैंने आपको दिखा दी अपनी पुरानी बखली और अपना नया घर। ये है कुछ ऐसा। ब्लॉग को इसी के साथ मैं आज मैं यहीं पर ख़त्म कर रही हूँ। कैसा लगा आपको हमारे गांव का जो घर होता है, गांव के जो घर होते हैं वो कैसे होते हैं, मतलब अच्छे लगे कैसे लगे, कमेंट पर आप ज़रूर बताइएगा। आज का ब्लॉग अगर आपको पसंद आती है या अगर मेरी वीडियो जो आपको पसंद आती है तो आप प्लीज़ मेरी चैनल को सब्सक्राइब करना अगर आप तक अब तक अभी आपने नहीं किया है, और लाइक करिएगा और शेयर करिएगा। देखिए, हम कोई भी अगर यूट्यूब चैनल पर वीडियोज़ अपलोड करता है, बनाता है, तो अगर आप लोग उस पर कोई रिस्पॉन्स देते हैं अपना, चाहे निगेटिव रिस्पॉन्स दो या फिर पॉजिटिव दो, हम लोगों को एक मोटिवेशन मिलती है कि हम उससे रिलेटेड और बनाएँ या फिर और भी अच्छी वीडियोज़ आप पर, आप तक हम पहुंचाएं, थोड़ा इम्प्रूवमेंट करेंगे। क्योंकि जब आप लोग हमें प्यार देंगे अपना थोड़ा सा, या हमें हमारी कुछ कमियां बताएंगे जिसमें हम इम्प्रूवमेंट ला सकते हैं और और भी चीज़ें हम आप तक अपने गांव की पहुंचा सकते हैं। तो वीडियो को प्लीज़ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए। तब तक के लिए keep watching our channel. Thank you so much. Lots of love from Anubha Karki vlogs. Bye bye.